Next question. Question says find the acceleration uh, of the blocks A and B uh, in the situation shown in the figure. तो अपने को तीन सिचुएशन दे रखी है, तीनों में हमें acceleration, uh, A और B बनाना है, तो तीनों को अलग इंडिपेंडेंट सवाल करके सॉल्व करते हैं यहाँ पे, ठीक है। सो, पहली जो अपनी सिचुएशन है, <clears throat> uh, सवाल मुश्किल नहीं है, थोड़े से लंबे होंगे पर, uh, अभी क्लियर हो जाएगा ये, ठीक है। सो, ये आपका एक ब्लॉक, ये आपका दूसरा ब्लॉक, और ये आपने ऐसे पुलिस को एक्सटेंड कर रखा है। ये आपका ब्लॉक ए है, ये ब्लॉक बी है। Uh, let's call this mass M two, let's call this mass M one, और ये अपने को फोर के जी दिया हुआ है और ये अपने को फाइव के जी दिया हुआ है, ठीक है। और हमें बताना है इन दोनों का, uh, acceleration क्या होएगा। नाउ इस पर, uh, जब इसे सॉल्व करेंगे तो एक तो आपकी टेंशन टी आएगी रस्सी में, टेंशन टी टी टी, और यहाँ पे आपकी टेंशन टू टी होएगी। और एट द सेम टाइम दोनों ब्लॉक्स का acceleration, क्योंकि एक सिंगल थ्रेड से नहीं बने हुए, हमें एक सिंगल थ्रेड से ऐसे बना हुआ है, बट ये दोनों ब्लॉक अलग-अलग है, तो इनका acceleration अलग-अलग होएगा। नाउ इस केस में हम ये मान सकते हैं, साइन कन्वेंशन की हम बात कर रहे हैं, इस केस में हम ये मान सकते हैं कि मान लीजिए दोनों ब्लॉक हैं, उन दोनों का डायरेक्शन अगेन, uh, जब हम वेरिएबल असाइन करेंगे उस टाइम पे हम डायरेक्शन माने ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर आपने कोई भी रैंडम डायरेक्शन मान रखी है, बट साइन कन्वेंशन का ध्यान रखना, उस बेसिस पे हम ये कह सकते हैं कि अगर मान लो मल्टीपल केसेस हो सकते हैं, मैं एग्जांपल देता हूँ कि मैंने मान लिया कि ये एम टू ब्लॉक है ऊपर जा रहा है, एम वन नीचे जा रहा है, या फिर, अ, इसका जो acceleration है लेट्स से ए टू और इसका acceleration है ए वन। सो हमने कहा कि, अ, ए व-, ए टू ऊपर जा रहा है, ए वन नीचे जा रहा है, या फिर ए वन ऊपर जा रहा है, ए टू नीचे जा रहा है, या दोनों ब्लॉक ऊपर जा रहे हैं या दोनों ब्लॉक नीचे जा रहे हैं। आइडिया ये है कि अगर आपने कोई भी एक कन्वेंशन मान लिया, उसके बेसिस पे एक साइन कन्वेंशन से इक्वेशन लिखें और अपने आप आपका रिजल्ट बिल्कुल प्रॉपर ऑर्डर में बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आ जाएगा साइन के साथ। तो अगर मान लो ए टू जो ये वाला ब्लॉक है फोर के जी का, आपने माना ऊपर जा रहा है, लेकिन ये फाइनल, अ, इसकी जो वैल्यू आई नेगेटिव आई, इसका मतलब है कि हो ऊपर नहीं जा रहा है, ये नीचे जा रहा है, वो प्रॉपर साइन कन्वेंशन के साथ अपने आप आ जाएगा। So let us consider the case, just, uh, इसको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए हम यहाँ पे केस कंसिडर करते हैं कि मान लीजिए दोनों ब्लॉक नीचे जा रहे हैं। हालांकि ये प्रैक्टिकली इस केस में पॉसिबल नहीं है, रस्सी आपकी न-, जो है वो इनएक्सटेंसिबल है, दोनों ब्लॉक नीचे नहीं जा सकते, बट हमने just to demonstrate this point कि मान लिया कि दोनों नीचे जा रहे हैं, उस बेसिस पे हम अपनी इक्वेशन लिखेंगे और उसके बेसिस पे जब हम इक्वेशन सॉल्व करेंगे अपने आप रिजल्ट ऐसा आ जाएगा कि दोनों ब्लॉक नीचे नहीं जाएंगे, ठीक है, और रिजल्ट आपको बता देगा क्या हो रहा है। और let us से इस वाले को हम साइन कन्वेंशन ऊपर डायरेक्शन पॉजिटिव मान लेते हैं। सो अपने यहाँ पे तीन वेरिएबल है, ए वन, ए टू और टेंशन, और आपके तीन इक्वेशन चाहिए होंगी। दो इक्वेशन तो आपका ए और बी का जो, अ, फ्री बॉडी डायग्राम है वर्टिकल डायरेक्शन में उससे आ जाएंगी। तीसरी इक्वेशन के लिए हमें ए और ए वन और ए टू के लिए कंस्ट्रेंट की इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। So let us do, uh, this, उसको पहले लिख लेते हैं।
ठीक है, तो से फॉर एग्जांपल अगर हम इसको ऐसे कहें कि मान लीजिए जो आपका बी ब्लॉक है वो एक सेंटीमीटर नीचे गया है, ठीक है। सो ये एक सेंटी कंस्ट्रेंट, हालांकि हम थ्योरी में इसको कवर कर चुके हैं, बट, uh, मैं आपको एक बार फिर, uh, जस्ट टू रिफ्रेश एक बार बता देता हूँ या फील दिला देता हूँ इसकी। सो अगर ये एक सेंटीमीटर नीचे गया है तो ये वाली, uh, जो पुली है ये एक सेंटीमीटर नीचे आई होगी, इसका मतलब ये रस्सी और ये रस्सी दोनों आपकी एक सेंटीमीटर से खींचेंगी। नाउ इनको एक सेंटीमीटर ईच प्रोवाइड करने के लिए इसको एक सेंटीमीटर प्लस एक सेंटीमीटर यानी कि दो सेंटीमीटर ऊपर जाना होगा। इसका मतलब यह है कि आपका जो ए टू है, अ, इसका जो acceleration है that will be equal to minus times twice A one. Minus इसलिए बिकॉज अगर ये नीचे आ रहा है तो इसको ऊपर जाना पड़ेगा। हमने अपने साइन कन्वेंशन में दोनों अभी अपने सवाल सॉल्व करने में दोनों नीचे माने हैं, इसलिए यहाँ पे माइनस साइन आया है। अगर आप एक नेगेटिव एक नीचे एक ऊपर मानते तो माइनस नहीं आता ये, ठीक है। सो ये आपकी, अ, इक्वेशन नंबर वन ये आ गई, ठीक है। अब, अ, दोनों का एफबीडी बना के इक्वेशन और लिखते हैं। सो दो इक्वेशन और आ जाएंगे, फटाफट ये सवाल सॉल्व हो जाएगा। तो ये ए वन है, ये ए टू है, ये आपकी टेंशन है। नाउ पहले अगर इस मास, अ, एम वन का एफ बी डी अगर हम बनाएं, सो एम वन का एफ बी डी हम कह सकते हैं कि आपका ब्लॉक है, नीचे आपका फोर्स लग रहा है एम वन जी और ऊपर इस पर टू टी टेंशन है, दोनों टेंशन टी है तो यहाँ पे टू टी टेंशन आ जाएंगी। और ये ब्लॉक हमने माना हुआ है नीचे ए वन एक्सेलेरेशन से जा रहा है, ठीक है। So if that is the case तो यहाँ पे अपना, अ, जो इसकी इक्वेशन लिखी जा सकती है उसको हम लिख सकते हैं this will be equal to M one G minus two T will be equal to M one A one, ये आपकी इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। सो ये आपकी लेटेस्ट से इक्वेशन नंबर टू हो गई। नाउ एम टू जो ब्लॉक है उसका जब हम, अ, एफ बी डी बनाएंगे, एक काम करते हैं इक्वेशन यहाँ लिख लेते हैं, थोड़ा सा क्लियर दिखेगा आपको। सो ये आ गया M one minus two T is equal to M one A one, ये आपकी इक्वेशन टू हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे जो एम टू ब्लॉक है उसका जब इसका, अ, एफ बी डी जब आप बनाएंगे, सो इसका एफ बी डी बना, नीचे तो आपका फोर्स लगा एम टू जी और अच्छा यहाँ पे जो वैल्यू है एम वन है अपना फाइव के जी और एम टू है फोर के जी, इसकी वैल्यू हम फाइनल रिजल्ट में बाद में डाल लेंगे। अ, इसके ऊपर ऊपर, अ, जो आपके ट-, फोर्स है वो टेंशन है और ये हमने माना है नीचे जा रहा है ए टू एक्सेलेरेशन से, तो इसकी इक्वेशन हो जाएगी M two G minus T will be equal to M two A two. Now यहाँ से हम, अ, ए टू की वैल्यू इंसर्ट कर सकते हैं जिससे आपका एक वेरिएबल एलिमिनेट हो जाए। सो ये बन गया आपका M two G minus T will be equal to M one multiplied by minus two A one. अब ये दो वेरिएबल रह गए यहाँ पे, ठीक है। अब इसको और इसको, अ, हमने यहाँ से, अ, टी की सुपारी देनी है। सो ये जो आपकी इक्वेशन है इसी को अगर मैं मान लीजिए माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दूँ, ये थोड़ा प्रैक्टिस से आ जाएगा आपको। माइनस टू से मल्टीप्लाई करने का मतलब ये है कि सारी चीज़ें जब माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे और उसके बाद ये माइनस टू टी बन जाएगा और ये आपका मा-, ये माइनस टू टी का प्लस टू टी हो जाएगा और ये टू टी ऐड करेंगे तो टी उड़ जाएगा, ठीक है। सो माइनस टू से अगर मैंने इसे मल्टीप्लाई किया तो ये बचा minus two M two G plus two T is equal to ये हो गया आपका four M one A one, ये आपकी इक्वेशन नंबर थ्री बन गई, ठीक है। सो अब हम इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर देंगे, ठीक है। सो हमने अब करना है यहाँ पे इक्वेशन, बस हो गया सवाल, इक्वेशन नंबर टू और थ्री जो है उसको जब हम ऐड कर देंगे तो इसको इसको ऐड करेंगे, ये टू टी और ये टू टी उड़ जाएगा। सो एक मिनट, ये एम वन के साथ जी भी आएगा यहाँ पे, हाँ ये एम वन जी आएगा, ठीक है। सो ये इक्वेशन आपकी लेफ्ट हैंड साइड बनी M one G, minus two T उड़ जाएगा, minus twice M two G will be equal to, right hand side आपकी बनेगी M one, A one common ले लेते हैं, प्लस फोर एम वन। एक मिनट, हमने कुछ गड़बड़ तो नहीं की, एम वन ये था और ये एम टू रहेगा, एम टू ये ध्यान रखना है, छोटी छोटी मिस्टेक्स ना हो जाए, ये एम टू रहेगा, ठीक है। Four M two alright multiplied by A one, इसका मतलब ये हो गया A one will be equal to M one minus twice M two divided by M one plus four M two G. यहाँ पे एम वन एम टू की वैल्यू रख के आपका ए, रिजल्ट, ए एक्सेलेरेशन आ जाएगा। So A one will be equal to M one क्या है अपना, five minus two into four divided by M one is five plus four into four G. So ये ऊपर बना फाइव माइनस एट यानी कि माइनस थ्री डिवाइडेड बाय आठ plus, sixteen plus five twenty one G. So आपका ए वन जो है वो आ गया minus G by seven, right. और ए टू जो है, ए टू इस इक्वेशन से आपका आ जाएगा plus two G by seven. Now क्योंकि यहाँ पे हमने ए वन को, ये जो आपका एक्सेलेरेशन आया ए वन, इसको हमने यहाँ पे नीचे वाली डायरेक्शन में माना था और ये माइनस साइन आया, इसका मतलब ये है कि आपका जो फाइनल वैल्यू आई, राइट, इसका मतलब ये है कि जो हमने माना था उसके अपोजिट है, इसका मतलब ये अपवर्ड्स है, ऑलराइट, और ये वाला आपका डाउनवर्ड जा रहा है, ठीक है। So this is what it means. तो जो आपने साइन कन्वेंशन माना था उसी के हिसाब से अगर वही सेम साइन आ गए तो ये वही आपकी डायरेक्शन आ गई। तो पॉजिटिव साइन आया ए टू का, तो आपने नीचे माना था, मतलब ये आपका डाउनवर्ड जा रहा है, और वहाँ पे जो आपने साइन कन्वेंशन माना था उसके अपोजिट साइन आया है, तो इसका मतलब उसके अपोजिट जा रहा है, तो ये वाला ब्लॉक ऊपर जा रहा है, वो वाला ब्लॉक नीचे आ रहा है। So this will be final answer for this particular problem.